Yes, ready for dictation, start. माननीय मंत्री जी, मैं सरकार की कर नीति के संबंध में अपने कुछ विचार प्रकट करना चाहता हूँ विराम। सरकार की कर और कीमत नीति जन कल्याण के लिए नहीं बनाई गई है विराम। आज यह आम लोगों पर कहर ढाने लगी है विराम। उद्योगों तथा कंपनियों को अधिक से अधिक राहत देने से जनता की आम खपत की चीज़ें महँगी की जा रही हैं विराम। अर्थशास्त्रियों की राय में इससे एक ओर प्रत्येक वस्तु की कीमत बढ़ेगी तथा दूसरी ओर इसके साथ ही साथ महँगाई भत्ते की मांग भी बढ़ेगी, जिसके फलस्वरूप योजना खर्च में वृद्धि होगी विराम। अभी से कोयला, चावल, गेहूँ, चीनी, खाने के तेल और पेट्रोल, डीजल, रसोई गैस, उर्वरक और मिट्टी के तेल की कीमतों में भारी वृद्धि हो चुकी है, जिससे न केवल कम आय वाले लोगों पर बल्कि मध्य वर्ग के लोगों पर भी जीवन यापन का काफ़ी बोझ बढ़ा है विराम। इससे सब्जियों, फलों तथा आम खपत की हर वस्तु पर प्रभाव पड़ेगा विराम। अर्थव्यवस्था फिर से कीमतों में व्यापक वृद्धि और विस्तार का शिकार हो जाएगी विराम। इसमें कोई शक नहीं कि सरकार ने अपना बढ़ता हुआ घाटा पूरा करने के लिए ये कदम उठाए हैं, किंतु यह विचारणीय है कि इससे खर्च के हर क्षेत्र में व्यापक वृद्धि होगी। यह निश्चय ही मुद्रास्फीति की प्रक्रिया को बढ़ावा देगा विराम। पैरा। बड़े बड़े शहरों में आए दिन बसों के भाड़े बढ़ाए जाते हैं विराम। अब देखना है कि रेलवे बजट में क्या होता है विराम। पेट्रोल महँगा होने से स्कूटर और टैक्सी के भाड़े भी बढ़ेंगे विराम। परिवहन खर्च बढ़ने से भी उपभोक्ता वस्तुओं की कीमतें बढ़ेंगी विराम।
सरकार द्वारा घोषित उदार आर्थिक नीतियाँ आम लोगों के लिए अचानक ही कठोर और निर्मम कैसे बन गई, समझ में नहीं आता विराम। अतः मेरा प्रधानमंत्री और वित्त मंत्री जी से अनुरोध है कि वे इस पर सहानुभूतिपूर्वक विचार करें और विभिन्न करों के प्रस्ताव रखने से पहले गरीब तथा मध्यम वर्ग के लोगों को अवश्य दृष्टि में रखें विराम। ऐसा न करने पर कीमतों में अधिक वृद्धि से गरीब लोगों तथा निश्चित आय वर्ग समूह के लोगों की कमर टूट जाएगी विराम पैरा। पुराने ज़माने में लोग नए करों के लिए सिर्फ बजट के दिन ही घबराते थे, लेकिन अब वर्ष का कोई भी दिन ऐसा नहीं जब लोगों को बढ़ती महंगाई से घबराहट न हो विराम। अतः मेरा पुनः निवेदन है कि इससे पहले कि इस जन विरोधी नीति के विरुद्ध समूचे देश में जोरदार आंदोलन शुरू किया जाए, आप इस पर गंभीरतापूर्वक विचार करें और ऐसे कदम उठाएं जिससे आम उपभोक्ता वस्तुएं सस्ती हों और हर एक आदमी को आसानी से मिल सके विराम।